दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में अगले चार दिनों तक मौसम के साफ रहने की संभावना। झारखंड में अगले चार दिनों तक मौसम के साफ रहने की संभावना जताई गई है। गुरुवार तक झारखंड के कुछ हिस्सों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार फिलहाल निम्न दाब के क्षेत्र का असर बिहार और उसके आसपास के इलाकों तक सीमित है। झारखंड में इसका असर कम हो गया है। बताया गया है कि 15 अक्टूबर के आसपास झारखंड में मानसून का लौटना शुरू हो सकता है। पूजा के दौरान मौसम विभाग ने बारिश की संभावना जताई है, पर यह भी कहा गया है कि इसका कुछ खास असर नहीं होगा। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। झारखंड में मात्र एक रुपए के टोकन मनी पर मिलेगी 25 एकड़ की जमीन। झारखंड में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए झारखंड की hemant soren सरकार ने आकर्षक प्रस्ताव रखा है। दरअसल झारखंड की राजधानी रांची के एचईसी इलाके में स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है। देश के सर्वोत्तम शैक्षणिक संस्थानों को आकर्षित करने के लिए रांची स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट की ओर से यह ऑफर दिया गया है। अधिकारियों ने इन्वेस्टर्स मीट में मात्र एक रुपए के टोकन मनी पर 25 एकड़ जमीन आवंटित करने की घोषणा की है। झारखंड में तेरह सौ पंचानबे पदों पर बम्पर सरकारी नौकरी। झारखंड में पंचायती राज विभाग ने कनीय अभियंताओं और कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायकों के तेरह सौ पंचानबे पदों पर अभ्यर्थियों को अनुबंध पर रखने के लिए तैयारी कर रहा है। इसमें 526 कनीय अभियंताओं और आठ सौ उनहत्तर कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायक के पद हैं। झारखंड की पंचायतों में विकास को गति देने वाले खाली पदों को 10 दिन में भरा जाएगा। 5 अक्टूबर तक इनके लिए प्रखंड और पंचायत का क्लस्टर भी चिन्हित कर लेने के लिए कहा गया है। निदेशक ने सभी उपायुक्तों से कहा है कि कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायक के लिए चिन्हित पाँच पंचायतें एक दूसरे से नज़दीक हों और एक ही प्रखंड में हों, ताकि उन्हें आने जाने और काम करने में आसानी हो सके। फिलहाल सभी पंचायतों में विकास योजनाओं से जुड़े अधिकतर पद खाली पड़े हैं। इसमें काम करने में काफ़ी परेशानी आ रही है। बता दें कि सभी पदों को भरने के बाद विकास की गति तेज हो जाएगा। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। हमले में जख्मी पत्रकार बैजनाथ महतो की रिम्स में निधन। दोस्तों, बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। पत्रकार बैजनाथ महतो का रिम्स में निधन हो गया है। वे पिछले एक महीने से रिम्स में इलाजरत थे। आपको बता दें कि बैजनाथ महतो एक वीडियो जर्नलिस्ट थे, लेकिन बीते महीने अपराधियों के द्वारा उन पर जानलेवा हमला किया गया था। तब से वे हॉस्पिटल में एडमिट थे। बता दें कि पिछले महीने सितंबर में देर रात कुछ लोगों ने बैजनाथ महतो पर जानलेवा हमला किया था। हमले में उनके सर पर गंभीर चोटें आई थी। अगले दिन सुबह के तीन बजे पुलिस ने उसे बेहोशी की हालत में रिम्स में भर्ती कराया था।
बासुकीनाथ से देवघर तक बनेगी नौ सौ बावन करोड़ में फोर लेन। बासुकीनाथ से देवघर के बीच फोर लेन सड़क नौ सौ बावन करोड़ की लागत से बनने वाली है। National highway authority of India ने इस सड़क निर्माण का डीपीआर तैयार कर लिया है। सड़क निर्माण के लिए अलाइनमेंट भी तैयार कर लिया गया है। अब जमीन अधिग्रहण की कार्रवाई की जा रही है। बताया जा रहा है कि national highway development project phase चार के तहत इसे शामिल किया गया है। एन एच एक सौ चौदह ए की यह सड़क 38 किलोमीटर लंबी है, जिसे फोर लेन बनाया जाएगा। इस सड़क के लिए बड़े पैमाने पर जमीन अधिग्रहण किया जाना है, जिसमें लगभग एक सौ इकसठ दशमलव छः दो करोड़ रुपए मुआवजा के लिए खर्च होंगे। बता दें कि एनएचआई इस सड़क निर्माण के लिए सिविल वर्क के लिए लगभग छह सौ बयासी करोड़ रुपए खर्च करेगा। सड़क में सर्विस लेन भी बनाया जाएगा। इसके अलावा शौचालय इत्यादि की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। पच्चीस हजार रुपये रिश्वत लेते धराया एसडीओ का steno. Anti corruption bureau Hazaribagh की टीम ने चतरा जिला में बड़ी कार्रवाई करते हुए एसडीओ के स्टेनो चंद्रकांत को अनुमंडल कार्यालय से पच्चीस हजार रुपया घूस लेते गिरफ्तार किया है। चंद्रकांत को गिरफ्तार करने के बाद एसीबी की टीम उसे हजारीबाग अपने साथ लेकर चली गई, जहां उनसे पूछताछ की जाएगी। खबरों के अनुसार एसडीओ के स्टेनो चंद्रकांत ने हंटरगंज के पीडीएस डीलर का निलंबित पीडीएस लाइसेंस को निलंबन मुक्त करने के लिए पचास हजार रुपये का रिश्वत मांगा था, जबकि वादी घूस देने को तैयार नहीं था। इसकी शिकायत हजारीबाग एसीबी टीम से की गई थी। बता दें कि सत्यापन के बाद सोमवार को एसीबी हजारीबाग की टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए स्टेनो को पच्चीस हजार रुपये रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया। झारखंड की राजधानी रांची में नए तरीके से शुरू होंगी 200 सिटी बसें। झारखंड की राजधानी रांची में पहले चरण में शहर में कुल 200 सिटी बसें चलाई जाएंगी। यह बस एसी और नॉन एसी दोनों प्रकार की होंगी। नगर विकास विभाग के निर्देश के बाद नगर सिटी बस चलाने की तैयारी में लग गया है। नए तरीके से शुरू होने वाली सिटी बस सेवा के लिए पहले डीपीआर बनाने का काम होगा। डीपीआर बनाने के लिए ट्रांजैक्शन एडवाइजर यानी टीए का चयन होना है। इस चयन के बाद बीते दिनों निगम सभागार में प्राइवेट कंपनियों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में एक हाई लेवल बैठक हुई थी। बैठक में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप यानी कि पीपीपी मोड पर सिटी बस चलाने को लेकर विस्तृत चर्चा हुई। बता दें कि बसों की खरीद से शहर की परिवहन व्यवस्था को मजबूत बनाया जाएगा। साथ ही इनमें कई लो फ्लोर बसें खरीदी जाएंगी। इससे दिव्यांगजनों को इससे चढ़ने में आसानी होगी। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री बन्ना गुप्ता ने कहा, दुर्गा पूजा के दौरान भोग का होम डिलीवरी कर सकती हैं पूजा कमेटियां।
झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री बन्ना गुप्ता ने ट्वीट करके कहा है कि 16 सितंबर को जारी गाइडलाइन के 16 नंबर पॉइंट पर स्पष्ट है, there is no restrictions on home delivery of prasad. अतः इस गतिरोध को समाप्त कर माँ दुर्गा की आराधना की तैयारी की जाए। आइए हम सभी माँ गौरी से विनती करें कि झारखंड राज्य जल्द कोरोना से मुक्त हो। बता दें कि दुर्गा पूजा में भोग बनाने और उसको देने को लेकर झारखंड के सभी जिलों में हंगामे के बीच यह सुखद खबर आई है। झारखंड सरकार ने स्पष्ट किया है कि 16 सितंबर को ही जारी किए गए गाइडलाइन के 16 नंबर पॉइंट में स्पष्ट किया गया है कि प्रसाद को होम डिलीवरी की जा सकती है। झारखंड में कोरोना के अंठानबे सक्रिय मामले। सोमवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से बताया गया है कि झारखंड में कुल सक्रिय अंठानबे मामलों में बावन झारखंड की राजधानी रांची में है। रांची जिले में सात मरीज डिस्चार्ज हुए हैं। अब तक कुल पचासी हजार आठ सौ इक्कीस पॉजिटिव मामले आए हैं, जिनमें चौरासी हजार एक सौ तिरासी मरीज डिस्चार्ज हो चुके हैं। झारखंड में कोरोना से एक भी मरीज की मौत नहीं हुई है। कोरोना को आठ लोगों ने हराया है। सोमवार सुबह तक कोरोना के नौ नए मामले मिले हैं। झारखंड में कोरोना के कुल मामलों की संख्या तीन लाख अड़तालीस हजार दो सौ चौंसठ हो गई है। झारखंड में कुल एक करोड़ उनचास लाख पैंतीस हजार छः सौ छियासी सैंपल की जांच की गई है। बता दें कि झारखंड में कोरोना के अंठानबे सक्रिय मामले हैं। झारखंड में कोरोना के तीन लाख तैंतालीस हजार इकतीस मरीज ठीक हुए हैं। अब तक झारखंड में पाँच हजार एक सौ पैंतीस मरीजों की मौत हुई है। इन दो कंपनियों को बेचने की तैयारी में केंद्र सरकार। देश की प्रमुख सरकारी कंपनियों के विनिवेश यानी डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर इस हफ्ते कैबिनेट की एक अहम बैठक होने वाली है। खबरों के अनुसार भारत सरकार दो महत्वपूर्ण क्षेत्र की कंपनियों में विनिवेश करने की तैयारियां कर रही हैं। सरकार जिन दो क्षेत्र की कंपनियों में विनिवेश पर कैबिनेट की बैठक करने जा रही है, उनमें फर्टिलाइजर और स्टील सेक्टर शामिल है। खबरों के अनुसार सरकार इन कंपनियों में हिस्सा बेचकर जो रकम जुटाएगी उसे अन्य योजनाओं पर खर्च करेगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन कई बार कह चुकी हैं कि सरकार बिजनेस नहीं करना चाहती है, इसलिए घाटे में चल रही सरकारी कंपनियों और कई बड़े प्लांट को सरकार बेच रही है। फर्टिलाइजर सेक्टर की दो कंपनियों एनएफएल और आरसीएफ में सरकार अपनी हिस्सेदारी बेचने की तैयारियां कर रही हैं। इसके अलावा स्टील सेक्टर की बड़ी सरकारी कंपनी सेल के दो प्लांट को भी बेचने की तैयारियां की जा रही हैं।
देश में बीते 24 घंटे में बीस हजार सात सौ निन्यानवे नए मामले, 180 लोगों की मौत। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताज़ा आंकड़े के अनुसार बीते 24 घंटों के दौरान कोरोना के बीस हजार सात सौ निन्यानवे मामले नए मामले सामने आए हैं और 180 लोगों की मौत हुई है। हालांकि इस दौरान छब्बीस हजार सात सौ अट्ठारह लोग स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि भारत में अब कोरोना के दो लाख चौंसठ हजार चार सौ अंठावन सक्रिय मरीज बचे हैं, जो कि 200 दिनों में सबसे कम है। मंत्रालय ने कहा कि सक्रिय मामले कुछ, जी हाँ, कुल मामले के शून्य दशमलव सात आठ प्रतिशत है, जो मार्च 2020 के बाद सबसे कम है, जबकि रिकवरी दर संतानवे दशमलव आठ नौ फीसदी दर्ज की गई है, जो मार्च 2020 के बाद से सबसे अधिक है। कोरोना से मौत के लिए पचास हजार रुपये मुआवजे को सुप्रीम कोर्ट ने दी मंजूरी। कोरोना से हुई मौत के लिए पचास हजार रुपये मुआवजा देने के केंद्र के निर्देश को सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी दे दी है। कोर्ट ने कहा है कि मृतक के परिवार को मिलने वाला यह मुआवजा दूसरी कल्याण योजनाओं से अलग होगा। दावे के तीस दिन के अंदर यह भुगतान किया जाएगा। पैसे राज्य के आपदा प्रबंधन कोष से दिए जाएंगे। तेईस सितंबर को सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एम आर शाह और ए एस बोपन्ना की बेंच ने इस मामले में आदेश सुरक्षित रखा था। उस दिन केंद्र ने हर मौत के लिए पचास हजार रुपये मुआवजा तय करने की जानकारी कोर्ट को दी थी। तब कोर्ट ने इस पर संतोष जताते हुए कहा था कि विपरीत परिस्थितियों में भारत जो कर पाया वैसा और कोई देश नहीं कर सका। यह खुशी की बात है कि जिन लोगों ने पीड़ा झेली उनके आंसू पोंछने के लिए कुछ किया जा रहा है।